हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Top 5 ट्रेन्स की लिस्ट जो नई दिल्ली से बिहार के लिए चलती हैं। दोस्तों, इस लिस्ट को मैंने कस्टमर की रेटिंग, सीट अवेलेबिलिटी, ट्रेनों में क्लीननेस यानी सफाई को ध्यान में रखते हुए बनाई है और विभिन्न तरह के लोगों से सर्वे के बाद बनाई है। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, मेरा आपसे आग्रह है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके फीडबैक जरूर दें। और दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट बात, इस लिस्ट में मैंने राजधानी एक्सप्रेस को नहीं रखा है क्योंकि राजधानी एक्सप्रेस एक प्रीमियम ट्रेन है और उन ट्रेनों को भी नहीं रखा है जो बिहार से हो, नई दिल्ली से तो चलती हैं लेकिन बिहार होकर किसी और स्टेट में जाती है। मतलब इस लिस्ट में वही ट्रेनें हैं जो बिहार से ओरिजिनेट और नई दिल्ली या उसके सहयोगी स्टेशनों पर टर्मिनेट होती हैं। चलिए दोस्तों, हम अपने लिस्ट को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो पाँचवा नंबर है यानी पाँचवें नंबर पर जो ट्रेन है वह है 12554 विक्रमशिला एक्सप्रेस। दोस्तों, ये ट्रेन सहरसा से नई दिल्ली तक चलती है जो टोटल 1288 किलोमीटर का ट्रैवल करती है। दोस्तों, इस टोटल 1288 किलोमीटर ट्रैवल करने में 21 घंटे 25 मिनट का टाइम लगता है। इसकी जो सबसे ख़राब बात है वह है इसके स्टॉपेज, 20 हॉल्ट है इसके टोटल सहरसा से नई दिल्ली के बीच, जो बहुत ज़्यादा है। एवरेज स्पीड इस ट्रेन की 55 किलोमीटर प्रति घंटा है। मैक्स परमिसेबल स्पीड यानी ज़्यादा से ज़्यादा 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये ट्रेन चल सकती है। दोस्तों, इसकी कस्टमर रेटिंग यानी कस्टमर ने जो इसको रेट किया है वो 5 में से टोटल 3.5 किया है। अब चलते हैं चौथे नंबर पे, देखते हैं चौथे नंबर कौन सी ट्रेन है। दोस्तों, चौथे नंबर पे है विक्रमशिला एक्सप्रेस जो भागलपुर से आनंद विहार के बीच चलती है। दोस्तों, ये ट्रेन टोटल 1207 किलोमीटर का ट्रेवल करती है 20 घंटे 55 मिनट में। इसके टोटल स्टॉपेज 19 हैं विक्रम भागलपुर से आनंद विहार के बीच। दोस्तों, इसकी एवरेज स्पीड है 57 किलोमीटर पर आवर और मैक्स परमिसेबल स्पीड इसकी बहुत ही ज़्यादा आकर्षक है, वह है 130 किलोमीटर पर आवर। दोस्तों, इसकी रेटिंग भी बहुत अच्छी ही कहा जा सकता है, यानी कि 3.3 रेटिंग है। इसमें क्लीननेस को लेकर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही थी, जिसके कारण इसकी रेटिंग वैशाली एक्सप्रेस से कम है। वैशाली एक्सप्रेस की क्लीननेस रेटिंग 3.5 थी। अब देखते हैं अगली ट्रेन। दोस्तों, तीसरे नंबर पे है गया से नई दिल्ली के बीच चलने वाली महाबोधि एक्सप्रेस, जो कि बहुत ही अच्छी ट्रेन है। दोस्तों, ये टोटल नौ सौ बिरानवे किलोमीटर की दूरी तय करती है 15 घंटे 10 मिनट में। इसके टोटल हॉल्ट हैं 14 गया से नई दिल्ली के बीच। Average speed 65 kilometre per hour, maximum speed है इसकी 130 किलोमीटर पर आवर। दोस्तों, इसकी सबसे अच्छी जो बात है महाबोधि एक्सप्रेस की, इसकी कस्टमर रेटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है 3.8 पाँच में से। अभी तक मैंने जो तीनों ट्रेन देखी इसमें सबसे अच्छी रेटिंग गया से चलने वाली महाबोधि एक्सप्रेस की। अब चलते हैं दूसरे नंबर पे। आप पहले वीडियो रोक के कमेंट करके बताओ दूसरे नंबर पे किस ट्रेन को होनी चाहिए, तब आप दूसरी ट्रेन को देखना। चलिए मैं बताता हूँ दूसरे नंबर पे कौन सी ट्रेन है।
दोस्तों दूसरे नंबर पे है one two five six five Bihar Sampark Kranti superfast express. दोस्तों दूसरे नंबर पे रहने के इसके कई कारण है। इसमें सबसे मेन कारण है इसकी टाइमिंग। इसकी टाइमिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है अन्य ट्रेनों के मुकाबले। और दोस्तों इसकी सबसे ज़्यादा खूबी है इसके स्टॉपेज। इसके स्टॉपेज बहुत ज़्यादा कम है। दोस्तों ये ट्रेन टोटल ग्यारह सौ अड़सठ किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है दरभंगा से लेके नई दिल्ली तक में, जो टोटल इक्कीस घंटे में कवर करती है। एवरेज स्पीड अब इसकी 65 किलोमीटर रेलवे ने कर दी है, जो पहले 55 किलोमीटर थी, अब इसे बढ़ाकर पैंसठ किलोमीटर पर आवर कर दिया गया है। मैक्स स्पीड को भी इसको बढ़ाया गया है, 110 से 130 किलोमीटर पर आवर कर दिया गया है। दोस्तों सबसे अच्छी बात इसकी ग्यारह स्टॉपेज है मात्र दरभंगा से नई दिल्ली तक में, जो अन्य ट्रेनों के मुकाबले सबसे कम है। इसकी रेटिंग भी 4.0 है पाँच में से। इसे गरीबों की प्रीमियम ट्रेन के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि इसके क्योंकि आपने कुछ दिन पहले इसे देखा होगा मिथिला पेंटिंग के कोचों के साथ, अब ये एलएचबी कोचों के साथ चलती है। इसके टोटल जो रेक्स है उसमें से एक रेक मिथिला पेंटिंग के कोचों के साथ है। अब मैं चलता हूँ पहले नंबर पे। पहले नंबर पे आप अनुमान लगा के कमेंट बॉक्स में बताओ, फिर मैं पहला नंबर की ट्रेन आपको बताता हूँ। दोस्तों पहले नंबर पे है गरीबों की राजधानी एक्सप्रेस, जिसे कहा जाता है संपूर्ण क्रांति सुपरफास्ट एक्सप्रेस, जो जो कि चलती है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से बिहार की राजधानी पटना तक, और जिसका original terminating station Rajendra Rajendra Nagar है, क्योंकि वह पटना का एक सबऑर्डिनेट रेलवे स्टेशन है। दोस्तों इसका ट्रेन नंबर है one two three nine three. Total distance ये ट्रेन कवर करती है एक हज़ार एक किलोमीटर, जो कि मात्र कवर करती है चौदह घंटे पाँच मिनट में। जो आपको अभी स्क्रीन पर ट्रेन आती नज़र आ रही है वो संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस ही है। दोस्तों इसकी एवरेज स्पीड अन्य ट्रेनों के मुकाबले बहुत ज़्यादा है, यानी कि 71 किलोमीटर पर आवर है। इसकी मैक्स परमिसेबल भी स्पीड भी बहुत अच्छी है, यानी कि 130 किलोमीटर पर आवर। दोस्तों इसकी रेटिंग तो आपको जानते ही होंगे कितनी अच्छी होगी, यानी कि चार से तो ऊपर ज़रूर होगी। तो दोस्तों आप सही हैं, इसकी रेटिंग जो है 4.2 है पाँच में से। और दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत है, नहीं तो इसकी रेटिंग और अच्छी रहती, वह है सीटों की कमी। इस ट्रेन में सीटों की बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है। आपको कम से कम तीन महीने पहले टिकट की बुकिंग करनी होगी इस ट्रेन में, तभी आपको कंफर्म टिकट मिल पाती है, नहीं तो आपको कंफर्म टिकट नहीं मिल पाती। जनरल डिब्बे का हाल इस ट्रेन में बहुत ज़्यादा बुरा होता है। तो दोस्तों कैसी लगी आप आज की आपको ये वीडियो, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दो, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। तब तक आप लुत्फ़ लुत्फ़ उठाइए संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस का।